So hello, good evening everybody. My name is Shubham Jagdish and welcome back to the channel. Boss, दो वीडियोस आ चुके हैं आपको Sources Of Finance के अंदर, जिसमें मैंने आपको इक्विटी और प्रेफरेंस शेयर्स के बारे में पूरी पूरी इंफॉर्मेशन सिखा दी है। आ जाओ, आज सिखाता हूं बोनस शेयर्स और बोनस इशू के बारे में, और आज की क्लास में हम कोशिश करेंगे कि डिबेंचर्स तक का सारा टॉपिक आपको पढ़ा कर बता दें। तो बॉस, बोनस शेयर्स और बोनस इशू में सिर्फ मीनिंग हमारे सिलेबस में है, ये होता क्या है आइए जरा देखते हैं, ये बोनस शेयर्स की कहानी क्या है। चलो भैया चलो कुछ आपको दिखाते हैं करके। तो मेरी जान एक काम करते हैं, मान लेते हैं कंपनी के पास ना ये प्रॉफिट्स हैं, कंपनी के पास ये क्या है, ये कंपनी के पास है अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट्स। अब ये जो प्रॉफिट है ये कंपनी ना डिविडेंड के फॉर्म में नहीं देना चाहती है, ये कंपनी डिविडेंड के फॉर्म में नहीं देना चाहती है। कंपनी क्या करती है, इस पैसे को as bonus share, as bonus share free of cost existing share holders को दे देती है। मैंने क्या बताया, बोनस शेयर्स का मतलब क्या है, जब कंपनी के पास large amount of undistributed profit होता है तो ये पैसा company in the form of dividend के ना देने के लिए क्या करती है, एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को fully paid up shares offer कर देती है फ्री ऑफ कॉस्ट। मतलब मान लेते हैं, अ, मेरे पास कंपनी के 3 शेयर्स थे, तो कंपनी ने मुझे बोनस में एक और दे दिया, मतलब मुझे उस शेयर को खरीदने के लिए पैसे नहीं देने पड़े। इसको, इस प्रोसेस को बोनस इशू कहा जाता है। सिर्फ मीनिंग सिलेबस में है। मैं अगर आपको सिखा ले गया होता क्या है कंसेप्ट, आप मीनिंग अपने शब्दों में लिखकर चले आएंगे, पूरे पूरे नंबर मिलेंगे, बिल्कुल टेंशन मत लो, ठीक है। बोनस शेयर क्या होता है, बोनस इशू क्या होता है, तुम्हें समझ में आ गया। अब आते हैं राइट शेयर्स के ऊपर। राइट शेयर्स के अंदर क्या होता है, मान लेते हैं ये है मेरे पास existing share holders, existing share holders हैं। अब कंपनी क्या करने जा रही है, नए शेयर्स मार्केट में इशू करना चाहती है, ये नए शेयर्स मार्केट में निकालने वाली है। अब क्या होगा, ये नए शेयर्स कंपनी को पहले एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को ऑफर करने पड़ेंगे।
और अगर ये ऑफर डिक्लाइन हो देता, कर देते हैं ये एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर, तब ये कंपनी किसी और को ये शेयर्स इशू कर सकती है। इस प्रोसेस के लिए 30 दिनों का समय दिया जाता है एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं राइट्स इशू। और यहां पर शेयर होल्डर्स अपनी कौन सी राइट को एक्सरसाइज कर रहे हैं? प्रीएम्प्टिव राइट का इस्तेमाल कर रहे हैं। बात समझ में आया? राइट शेयर्स का मतलब क्या होता है? आ, जब भी कंपनी नए शेयर्स अपने मार्केट में निकालना चाहती है तब वो अपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को, अ, इस इशू के बारे में बताएगी। पहले ऑफर एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को दिया जाएगा, जब वो नहीं लेंगे टिल 30 डेज तब ये शेयर किसी और को ऑफर किया जाएगा इन जनरल पब्लिक। समझ में आ गया राइट शेयर्स क्या होते हैं? अब राइट शेयर्स की भी सिर्फ मीनिंग हमारे सिलेबस में है और इसके डिफरेंस हमारे सिलेबस में है कि राइट शेयर्स और बोनस शेयर का डिफरेंस क्या होता है। कोई भी चार डिफरेंस अब तुमको प्रिपेयर करने हैं और बढ़ते हैं अगले टॉपिक के ऊपर। अगला टॉपिक है मेरा ESOP, employee stock option plan. ये ईसॉप क्या है? अब जनरली क्या होता है, कभी-कभी कंपनी अपने शेयर्स ना अपने एम्प्लॉइज को भी देना चाहती है। उसको लगता है कि यार एम्प्लॉय अगर हमारी कंपनी में पैसा इन्वेस्ट कर देगा तो वो लंबे समय तक और ज्यादा लॉयल रहकर काम कर सकता है। तो क्या होता है, एक स्कीम होती है ईसॉप की, जिसमें, जिसमें हमारे एम्प्लॉइज को डिस्काउंटेड रेट पर, डिस्काउंटेड रेट पर शेयर्स ऑफर किए जाते हैं। डिस्काउंट, मार्केट में मान लो शेयर 100 रुपए का है, अपने एम्प्लॉय को 80 रुपए में ही दे दिया, तो डिस्काउंटेड रेट में शेयर्स ऑफर किए जाते हैं। इसको बोलते हैं एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान। और इसमें एक ऑप्शन भी होता है एम्प्लॉइज के पास, वो चाहें तो पैसा अपनी सैलरी से मंथली मंथली भी कटवा सकते हैं। ठीक है, ये फ्री में नहीं मिलते, इसके लिए कंपनी को, इसके लिए एम्प्लॉय को पैसा देना पड़ता है। जनरली ये शेयर मार्केट प्राइस से कम के प्राइस में होते हैं और ऑप्शन होता है आपको इंस्टॉलमेंट में पैसे दे सकते हो। इसकी भी सिर्फ मीनिंग हमारे सिलेबस में है भाई, ठीक है ना। रिटेन्ड अर्निंग्स, रिटेन्ड अर्निंग्स क्या होता है भैया? रिटेन्ड अर्निंग्स का मतलब होता है प्लॉइंग बैक ऑफ प्रॉफिट। मतलब एक कंपनी ने मान लो एक साल, अ, प्रॉफिट कमाया इन 2022, इसने प्रॉफिट कमाया 100 करोड़ रुपए। इस 100 करोड़ रुपए में से प्रॉफिट सेव कर लिया 10 करोड़ और रिटेन अर्निंग में डाल दिया, मतलब रिटेन कर लिया उस प्रॉफिट को। अगले साल उस कंपनी ने इस प्रॉफिट का इस्तेमाल कर लिया, तो रिटेनिंग या ploughing back of profit into the business is known as retain earnings. आपने पैसा सेव किया, अगले साल आपने वही सेव किया पैसा बिजनेस में री इन्वेस्ट कर दिया, उसको बोलते हैं रिटेन्ड अर्निंग्स। इसके क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, आइए देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखने जा रहे हैं मेरिट्स टू कंपनी। कंपनी को क्या फायदा होता है? सबसे पहला, ये कन्वीनियंट मेथड है, किसी से पूछना नहीं पड़ता।
कन्वीनियंट मेथड है, कन्वीनियंट मेथड है बॉस, इसको यूज करने से कोई लीगल फॉर्मेलिटी नहीं होती है, तो no legal formalities, no legal formalities. Third लिख लो बेटा, नो चार्ज ऑन एसेट, कुछ भी गिरवी रखने के लिए जरूरत नहीं होता है, no charge on assets, no charge on assets. और एक पॉइंट और लिख लो मेरे भाई, हम्म, flexible, flexible financial structure, financial structure, क्योंकि हम पैसा लोन नहीं ले रहे हैं ना, शेयर कैपिटल, अ, शेयर्स इशू कर रहे हैं, तो आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी बनी रहती है बिकॉज हम अपने रिटेन्ड अर्निंग्स को इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये मेरिट्स हैं टू द कंपनी। अब बात करते हैं टू द शेयर होल्डर्स क्या मेरिट होने वाला है, शेयर होल्डर्स के लिए क्या मेरिट है, आइए वो भी लिखते हैं फटाफट से। सेफ्टी ऑफ इन्वेस्टमेंट, जिस कंपनी के पास बहुत पैसा एज रिजर्व रखा होता है वो कंपनी काफी स्टेबल और सिक्योर होती है, जैसे एप्पल एक बहुत बड़ा एग्जांपल है। दूसरा, रेगुलर डिविडेंड्स, रेगुलर डिविडेंड्स, एक कंपनी अगर लगातार फायदे में है तो वो रेगुलर डिविडेंड्स देती है और प्रॉफिटेबिलिटी भी बढ़ती है, प्रॉफिटेबल, प्रॉफिटेबिलिटी विल इंक्रीज। तो ये तीन पॉइंट्स आप रिमेंबर कर सकते हैं भैया, मेरिट्स टू शेयर होल्डर्स। अब बात करते हैं कुछ मेरिट्स टू सोसाइटी भी है यहां पर, दो पॉइंट उसका भी देख लो भैया। सबसे पहला, better quality goods, better quality goods at affordable prices. ऐसी कंपनीज अक्सर अच्छा सामान अफोर्डेबल प्राइसेस पर बनाती हैं। दूसरा लिख लो भैया, it makes, it makes economy more stable. जिस कंट्री में ऐसी कंपनीज ऑपरेट करती हैं उस कंपनी की इकोनॉमी काफी स्टेबल होती है। दो पॉइंट प्रिपेयर कर लेंगे मेरिट्स का, चलेगा भाई चलेगा। अब आते हैं इसके डीमेरिट्स के ऊपर। क्या है इसके डीमेरिट्स? कोई भी तीन पॉइंट्स आप प्रिपेयर कर सकते हो, तीन से चार पॉइंट। चलो भैया चार पॉइंट देख लेते हैं डीमेरिट क्या है। पहला, चलो भैया, manipulation, manipulation of share prices. कई बार कंपनी ये दिखाती है कि मेरे पास बहुत ज्यादा रिजर्व है, बहुत ज्यादा रिजर्व है, बहुत ज्यादा रिजर्व है, लेकिन एक्चुअल में वो ऐसा कर रही होती है सो दैट उसके मार्केट में शेयर प्राइसेस बढ़ते चले जाएं। ठीक है ना।
Unstable source. Unstable source क्यों? क्योंकि कोई जरूरी नहीं है कि भैया कंपनी के हमेशा प्रॉफिट में ही रह ही रहे, तो आप पूरी तरह से रिलाई नहीं कर सकते हैं रिटेन्ड अर्निंग्स के ऊपर। कहीं ना कहीं आपके पास थोड़ा लोन मिलने की कैपेसिटी होनी चाहिए, शेयर्स इशू करने की कैपेसिटी होनी चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलो भैया एक और अच्छा सा पॉइंट क्या दिखा दूं, dissatisfaction, dissatisfaction amongst shareholders. Dissatisfaction among shareholders मतलब कंपनी ज्यादा पैसा सेव कर रही है और कम पैसा एज, uh, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट कर रही है अमंग्स्ट द शेयर होल्डर्स। तो ये तीन पॉइंट प्रिपेयर कर लो, काम बन जाने वाला है। तो बस अब बढ़ते हैं हम लोग आज के मेन टॉपिक के ऊपर। भैया अब हीरो से मुलाकात होने जा रही है आपकी। हम बात करने जा रहे हैं डिबेंचर्स के बारे में। डिबेंचर्स क्या होता है, कैसे पूछते हैं, क्या टाइप्स हैं, सब कुछ जानेंगे। डिबेंचर्स एक तरह का लोन होता है कंपनी के लिए और डिबेंचर होल्डर्स को मिलता है इंटरेस्ट। चाहे कंपनी के पास पैसे हो या ना हो, डिबेंचर होल्डर को इंटरेस्ट पे करना कंपनी के लिए ऑब्लिगेशन होता है, एक्सपेंस होता है डिबेंचर का इंटरेस्ट। तो चलो भाई सबसे पहले बढ़ते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स जो हमारे सिलेबस में नहीं है। ठीक है ना। डिबेंचर होल्डर्स के पास कोई वोटिंग राइट्स नहीं होते हैं, डिबेंचर होल्डर्स का कोई कैपिटल एप्रिसिएशन नहीं होता है, डिबेंचर होल्डर्स को मिलता है तो क्या सिर्फ इंटरेस्ट, वो भी रेगुलर। ठीक, चलो बॉस हमारा जो सिलेबस में है share between shares and debentures, ये आपको पढ़ना है और ये मैं आपके ऊपर छोड़ूँगा। अब बढ़ते हैं हम लोग काइंड्स ऑफ डिबेंचर्स, आओ जरा देखते हैं। सबसे पहले आते हैं नेकेड और मॉर्टगेज डिबेंचर्स। नेकेड डिबेंचर्स कौन से डिबेंचर्स होते हैं? वो डिबेंचर जिसमें कोई भी एसेट्स को गिरवी नहीं रखा गया होता है। मतलब जनरली होता क्या है, जब हम लोन लेते हैं तो एक असेट गिरवी रख दिया जाता है। डिबेंचर भी एक तरह का लोन है, तो मतलब वो डिबेंचर्स जो इश्यू तो किए गए हैं लेकिन बदले में कोई भी एसेट्स को गिरवी नहीं रखा गया है, उनको बोलते हैं नेकेड डिबेंचर्स। और मॉर्टगेज डिबेंचर्स क्या होते हैं? आपने डिबेंचर्स इश्यू किया लेकिन कोई ना कोई एसेट गिरवी रखा गया है। मान लो कंपनी कभी पैसा नहीं दे पाई, कंपनी कभी डिफॉल्ट करती है, तो उस असेट को बेचकर हम पैसा रिकवर कर सकते हैं। तो मॉर्टगेज डिबेंचर्स में कोई ना कोई असेट्स को गिरवी रखा गया होता है। आगे बढ़ते हैं बेटा, redeemable and non redeemable. Redeemable debentures वो होते हैं जो आफ्टर सर्टेन पीरियड आफ्टर सर्टेन पीरियड जिनका पैसा रिफंड कर दिया जाता है, वापस कर दिया जाता है। नॉन रिडीमेबल डिबेंचर्स कौन से होते हैं? जिनको पैसा आफ्टर सर्टेन पीरियड वापस नहीं किया जाएगा, इनका पैसा तभी वापस किया जाता है जब बिजनेस बंद हो रहा हो, during winding up of the company. समझ में आ रही है बात? चलो भैया चलो आगे बढ़ते हैं। Bearer and registered debentures. Bearer debentures वो होते हैं जिस डिबेंचर सर्टिफिकेट के सर्टिफिकेट के ऊपर किसी का भी नाम नहीं लिखा होता है, मतलब जिसके पास वो डिबेंचर का सर्टिफिकेट है वो डिबेंचर उसका हो गया। जैसे नोट गांधी जी मेरी जेब में है तो मेरे, तुम्हारी जेब में तो तुम्हारे, तो वो क्या हो गया? बियरर करेंसी हो गई। तो बियरर डिबेंचर समझ में आया, जिसकी जेब में उसी का है वो डिबेंचर। रजिस्टर्ड डिबेंचर्स का मतलब क्या होता है? जैसे चेक होता है, ड्राफ्ट होता है। रजिस्टर्ड डिबेंचर्स किसी एक पर्टिकुलर बंदे के नाम पर रजिस्टर्ड होता है, चाहे वो किसी के पास हो, वो उसी बंदे का है, उसे बोलते हैं हम लोग रजिस्टर्ड डिबेंचर्स। आगे बढ़ते हैं, कन्वर्टेबल डिबेंचर्स क्या होते हैं? जो after certain period of time equity shares में कन्वर्ट किए जा सके। और नॉन कन्वर्टेबल क्या होंगे? जो इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट नहीं किए जा सकते हैं throughout the life time of the debentures. ठीक है बच्चा बाड़ी, समझ में आ रही है? आगे बढ़े और आगे बढ़ते हैं और अगले टॉपिक की तरफ आ रहे हैं जो कि कमाल का टॉपिक है भैया। ये एडवांटेज क्या होता है? एडवांटेजेस हम पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहले डिबेंचर होल्डर्स के पॉइंट ऑफ व्यू, मतलब इन्वेस्टर पॉइंट ऑफ व्यू से। सबसे पहला appeal to cautious investors. Cautious investors कौन होते हैं? जो डरे होते हैं, जिनको अपना कैपिटल एप्रिसिएशन नहीं चाहिए, हमें रिस्क भी नहीं चाहिए साहब, जो सेफ्टी ऑफ इन्वेस्टमेंट समझते हैं वो इन्वेस्ट करते हैं डिबेंचर्स के अंदर, because regular rate of interest तो मिलेगा ही मिलेगा। चलें आगे बढ़ें। अगला रेगुलर रिटर्न्स, जैसे मैंने बताया आपको कंपनी के पास प्रॉफिट हो या ना हो, अनलाइक शेयर्स और प्रेफरेंस शेयर्स, यहां पर इंटरेस्ट मिलेगा ही मिलेगा, श्योरिटी होती है। आगे बढ़ते हैं, तीसरे पॉइंट पर आते हैं, सेफ्टी ऑफ इन्वेस्टमेंट। मैंने बताया आपको क्योंकि डिबेंचर्स जनरली इशू किए जाते हैं कोई ना कोई एसेट्स को गिरवी रखकर, तो यहां पर ये इन्वेस्टमेंट्स काफी सेफ मानी जाती है। आगे बढ़ते हैं, अगले पॉइंट पर आते हैं। अब हम पढ़ने जा रहे हैं from view point of company. Company का क्या फायदा होता है? सबसे पहला इकोनॉमिकल सोर्स। काय को इकोनॉमिकल सोर्स? बिकॉज इसको इशू करते समय को-, कोई भी लीगल फॉर्मेलिटीज, बहुत पेपर वर्क नहीं करना पड़ता है, आसानी से डिबेंचर्स को इशू कर सकती है कंपनी। दूसरा freedom of management. Why freedom of management? Because debenture holders के पास कोई वोटिंग राइट्स नहीं होते हैं साहब, ये कोई भी बिजनेस में इंटरफेयर नहीं कर सकते हैं, इसलिए फ्रीडम ऑफ मैनेजमेंट होता है कंपनी के पास भैया, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Trading on equity, trading on equity because equity shares नहीं इश्यू हो रहे हैं, आपने पैसा डेट के थ्रू रेज किया हुआ है तो आप ट्रेडिंग ऑन इक्विटी कर सकते हो, हाई गियरिंग लो गियरिंग, ठीक। आगे बढ़ते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी। ये फ्लेक्सिबिलिटी का पॉइंट क्यों इतना अच्छा है, क्यों इतना अच्छा है? बिकॉज जब कंपनी के पास पैसे होंगे तो डिबेंचर होल्डर्स को वो रीपे कर सकती है, बर्डन सर पे रखने की जरूरत नहीं है। जब पैसे होंगे तब हम वापस कर देंगे, क्या दिक्कत है? समझ में आ रहा है भैया? चलो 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 बढ़ते हैं आगे। टैक्स रिलीफ। टैक्स रिलीफ क्यों? कंपनी ना इंटरेस्ट पे करती है, इंटरेस्ट पे करती है तो उससे प्रॉफिट कम हो जाता है, और कंपनी का अगर प्रॉफिट कम होगा तो उसे कम टैक्स देना पड़ेगा, इसलिए अक्सर कंपनियां डिबेंचर्स इशू करती हैं सो that उनको टैक्स रिलीफ मिल सके, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं और अब पढ़ने जा रहे हैं disadvantage. Disadvantages of debentures from the view point of company. Company के व्यू पॉइंट से डिसएडवांटेज क्या है? सबसे पहला परमानेंट बर्डन ऑफ इंटरेस्ट। क्यों? चाहे प्रॉफिट हो या ना हो, इंटरेस्ट तो देना ही देना है। तो ये रेड अलर्ट रहता है हर कंपनी के लिए, भैया प्रॉफिट होगा या नहीं होगा इंटरेस्ट देना ही पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं और अगला क्या है? रिडक्शन इन क्रेडिट स्टैंडिंग। क्यों? क्योंकि डिबेंचर्स आपके लिए लोन होता है, ऑलरेडी आपने डिबेंचर्स इशू कर रखे हैं तो और लोन मिलने की संभावना कम हो जाती है, तो रिडक्शन इन क्रेडिट स्टैंडिंग समझ में आ गया। चार्ज ऑन एसेट्स, जनरली जब डिबेंचर्स इशू किए जाते हैं तो आपके एसेट्स को गिरवी रखना पड़ता है, और मान लो किसी वजह से आप उनके पैसे चुका नहीं पाए तो आपके एसेट तो गए भैया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और अगले पॉइंट पर आते हैं reduction in dividend. Reduction in dividend क्यों हुआ? मान लो, मान लो, मान लो, मान लो क्या होता है ना कि डिबेंचर होल्डर्स को दिया जाता है इंटरेस्ट, और इंटरेस्ट होता है एक तरह का एक्सपेंस। एक्सपेंस कहां लिखते हैं? प्रॉफिट से माइनस, प्रॉफिट से माइनस करते हैं एक्सपेंस। तो प्रॉफिट से जब माइनस किया जाता है एक्सपेंस तो कम प्रॉफिट बचता है, कम प्रॉफिट बचता है तो आप कम डिविडेंड दे पाते हो, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है? चलो अब आते हैं हम लोग view point of debenture holder, investor point of view से इसके डिसएडवांटेज पढ़ने जा रहे हैं। और बस बेटा बस आज की क्लास यहीं पर समाप्त मैं करूंगा। सबसे पहला होता है नो वोटिंग राइट्स। आप डिबेंचर होल्डर हो लेकिन आपके कंपनी के संभालने या कंपनी को कंट्रोल करने का कोई भी अधिकार आपको नहीं दिया जाता है, आपके पास कोई भी वोटिंग राइट नहीं होते हैं। High unit price, generally debentures ना महंगे मिलते हैं अनलाइक शेयर्स, तो कम लोग ही डिबेंचर्स को खरीद पाते हैं, हाई यूनिट वैल्यू होती है डिबेंचर्स की, ठीक।
आगे बढ़ते हैं, उसके बाद क्या अनअट्रैक्टिव। क्यों? अगर कोई भी बंदा अपनी इन्वेस्टमेंट्स को मल्टीफोल्ड टाइम्स ग्रो करना चाहता है वो कभी भी डिबेंचर में पैसा लगाएगा नहीं। अक्सर वो लोग जो हाई, जो हाई बोले, जो ज्यादा एज के होते हैं वो इस पर पैसा लगाते हैं, जिनकी रिस्क एपेटाइट कम होती है। अब अगली क्लास में मैं आ रहा हूंगा और आपको कमर्शियल बैंक के बारे में बताऊंगा और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के बारे में बता रहे होंगे। टिल देन तुम्हें यहां तक पढ़ाई करनी है and keep smiling and keep learning. हम मिलेंगे अगले वीडियो में। थोड़ा सा भी वीडियो पसंद आ रहा हो तो अपने दोस्तों से, अपने टीचर से जरूर शेयर करें। Bye bye, keep smiling.